Once again welcome back to the program. ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਤਿਹਾਸ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਸਬਕ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਜੀਵਨ ਜਾਂਚ ਦਾ। ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਜੋ ਪੁਰਾਣਿਕ ਕਥਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਸ ਬਾਰੇ ਹਰ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਨੂੰ ਆ ਕੇ Rajni Sharma ਜੀ ਸਾਂਝ ਪਾਇਆ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਉਸੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਿੱਚ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਪੰਨਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਕਿ ਕੀ ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਸਕਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਤੋਂ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੱਜ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਲਾਗੂ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਬਿਹਤਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਜੀ ਅਨੂ ਜੀ, welcome to the program.
Thank you.
Thank you जी। सो पिछले समय में जैसे आप हमें पुराण से जो कथा सुना रहे हैं तो उसमें एक रे ऑफ होप नज़र आती है कि जो हमारे बुज़ुर्ग थे उन्होंने जो कुछ किया उसमें से कुछ ना कुछ वो सीखते थे और बताते थे।
जी। जी जी।
तो अगर हम इतिहास को सिर्फ अ, सिर्फ समेट के और उनको माथे टेकने तक सीमित ना रख दें तो हम वाकई में उन चीज़ों से बहुत कुछ ग्रहण कर सकते हैं।
जी जी।
राइट। तो आज फिर अगले सफ़र में चलते हैं और हमें बताइए कि अब कौन सी कथा सुनाने जा रहे हैं आप?
देखिए, अभी जो वहाँ पर सीन है, राजा परीक्षित जो हैं वो बैठे हैं और शुकदेव मुनि उनको कथा सुनाते हैं और अलग-अलग तरह से बता रहे हैं।
हम्म, जी। हम्म
तो यहाँ पर शुकदेव मुनि ने एक दिन राजा परीक्षित को कहा कि देखो परीक्षित, मनुष्य जो है वो अपने मन से, वाणी से और अपनी कर्मेंद्रियों से बहुत तरह के पाप करता है।
हम्म जी।
और ज़्यादातर उनका ये बातें वो इसलिए बताते हैं क्योंकि उनको पता है कि परीक्षित के पास केवल सात दिन बचे हैं और उनको ज़्यादा फिक्र है अपने आगे की गति के बारे में कि क्या होगा।
हम्म राइट। हम्म
तो वो उस बात को ध्यान में रखते हुए ये एक इस विषय पे बात करते हैं। और शुकदेव कहते हैं कि मन से, वाणी से, कर्म से, इंद्रियों से बहुत सारे पाप मनुष्य से होते रहते हैं।
हम्म जी।
तो मनुष्य को चाहिए कि उन पापों का प्रायश्चित करे और ताकि उसे आगे उसका दंड ना भोगना पड़े।
हम्म राइट।
और जिस तरह से कि एक डॉक्टर होता है, चिकित्सक या वैद्य, वो जिस वक्त कोई बीमारी को देखता है तो वो बीमारी को देखने के बाद जब उसको डायग्नोज कर लेता है तो उसका इलाज जल्दी से कर लेता है ताकि स्वास्थ्य प्राप्त हो सके।
हम्म राइट। हम्म
इसी तरह से जब कोई आपसे पाप हो जाए, अनजाने में हुआ तो नहीं हम उसमें कुछ कर सकते, लेकिन अगर जानकर कोई पाप हो गया तो उसका प्रायश्चित कर लेना चाहिए।
राइट। हम्म जी।
तो जब उन्होंने ये बात परीक्षित को कही तो परीक्षित के मन में प्रश्न आया।
हम्म
वो राजा हैं, उन्होंने कहा हर राज्य में लॉ एंड ऑर्डर होता है, राजदंड की व्यवस्था होती है, समाज दंड की व्यवस्था होती है, हर जगह सोशल लॉ, सोशल नॉर्म्स होते हैं और जो लॉ एंड ऑर्डर तो हर कंट्री का है ही।
हम्म राइट। हम्म बिल्कुल जी।
उसमें उन्होंने देखा कि जो लोग उनको तोड़ते हैं, नियमों का उल्लंघन करते हैं, उनको दंड मिलता है, वो दंड भोग के वापस आते हैं, लेकिन वो फिर से पाप करते हैं, पाप की वासना खत्म नहीं हुई है।
हम्म हम्म जी।
तो उन्होंने शुकदेव मुनि से अपनी ये शंका जाहिर की।
हम्म
उन्होंने कहा कि अगर मनुष्य ने एक पाप किया और फिर उसका प्रायश्चित किया और फिर दूसरा पाप किया और उसका प्रायश्चित किया, तो ये तो वैसा हो गया जैसे हाथी स्नान करता है और फिर अपने ऊपर धूल डाल देता है।
जी। हम्म राइट, मिट्टी डालता है, बिल्कुल।
तो शुकदेव मुनि उनकी बात को समझ गए और उन्होंने कहा कि राजन, आप ठीक कह रहे हैं, वस्तुतः ऐसा ही है।
समझ गए, राइट। हाँ हाँ। हम्म। हम्म
कर्मों का जो नाश है वो कर्म से नहीं होता है।
हम्म।
कर्म का, कर्म के बीज का नाश कर्म से नहीं होगा।
ओके।
तो उन्होंने कहा कि इसलिए जो मनुष्य हैं, विद्वान लोग हैं, जो शास्त्रों की आज्ञा का पालन करके ब्रह्मचर्य से, इंद्रिय निग्रह से, अपने काम, क्रोध, लोभ, अहंकार, इनको अपने बस में करके भीतर बाहर की पवित्रता, यम, नियम, इन सभी चीज़ों का पालन करके अपने जीते जी ही अपने जो है पापों से छुटकारा पा लेते हैं।
हम्म हम्म राइट।
लेकिन जो वस्तुतः शुद्धि है वो तो आत्म तत्व को जानने से ही होती है।
हम्म।
इसलिए मनुष्य को चाहिए कि वो आत्मसमर्पण करके भगवान का लीलाओं का श्रवण करे और उनकी, उनके नामों का जप करे, कीर्तन करे, उससे सभी पाप जो हैं वो नष्ट हो जाते हैं।
हम्म हम्म जी। ठीक है।
तो जब परीक्षित को ये बात उन्होंने कही तो उन्होंने सोचा कि मैं इसको और समझाने के लिए, तो उन्होंने कहा परीक्षित, इस बात को मैं तुम्हें और स्पष्ट करने के लिए मैं तुम्हें अब एक कथा सुनाता हूँ।
जी। और स्पष्ट करता हूँ। हम्म जी।
तो अब उन्होंने वो कथा सुनानी शुरू की।
और वो बेस थी ये जो सवाल राजा ने पूछा था।
पूछा कि क्या ऐसा हो सकता है कि किसी से वजह से हमें जो है पाप हमसे हो भी जाए तो भी हमें उसका दंड ना भोगना पड़े।
राइट। ओके, राइट।
तो बड़ा रेलिवेंट क्वेश्चन था जो परीक्षित के अब सात दिन बचे हैं उनके हिसाब से।
हम्म जी। राइट।
तो उन्होंने शुकदेव मुनि ने अब ये कथा सुनानी शुरू की उनको, राजा परीक्षित को।
हम्म जी।
उन्होंने कहा कि कन्नौज नगर में एक ब्राह्मण रहता था।
हम्म हम्म
वो बहुत शास्त्र शास्त्रज्ञ था, बहुत सदाचार था, संयमी था, सुशील स्वभाव का शांत, दूसरों के गुणों में दोष नहीं देखता था, सबसे मित्रता का व्यवहार करता था।
जी। हम्म जी।
और जो सबसे बड़ी बात है, परीक्षित के वो अपने माता-पिता और गुरुजनों की सेवा करता था, बहुत विनयी ब्राह्मण था।
हम्म जी।
तो अब माता-पिता भी उसके ऊपर बहुत प्रसन्न रहते थे और उन्होंने समय आने पे एक बहुत सुंदर और नवयुवती कन्या के साथ उसका विवाह कर दिया।
जी।
एक दिन उस ब्राह्मण का नाम था अजामिल।
अच्छा जी।
अजामिल एक दिन अपने माता पिता की शाम की संध्या पूजन के लिए वन में जाके कुछ फूल, फल, कुशा वगैरह जो भी सामग्री चाहिए उस वो इकट्ठी करके लेके आ रहा था।
हम्म जी। हम्म
जब वो आ रहा था रास्ते में तो उसने देखा एक पुरुष और एक स्त्री को।
हम्म
वो पुरुष और स्त्री दोनों ही उस वक्त मदिरा के नशे में थे और वो जो पुरुष था, वो जो स्त्री थी, वो एक वैश्या थी और वो जो पुरुष था, वो दोनों का जो व्यवहार था एक दूसरे के प्रति बड़ा कामोत्तेजक, वो एक दूसरे को आलिंगन कर रहे थे और जो अपने काम का प्रदर्शन जैसे कर रहे थे।
जी। हम्म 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 जी।
अजामिल जब आ रहा था वो एक पेड़ की ओट में हो गया और वो सब ये देखने लगा।
जी।
और जिस तरह से उस जो वैश्या युवती थी उसका नाचना, उसका गाना, उसके अर्धनग्न अवस्था, उस पुरुष का उसके प्रति प्रेम का व्यवहार, वो समहाउ वो देख तो रहा था लेकिन उसके मन को उस युवती की वो सभी चेष्टाएं बहुत अच्छी लगी।
हम्म जी।
उसने, क्योंकि वो संस्कारी व्यक्ति था, वो घर गया और उसने अपने मन को बहुत समझाने की कोशिश की धैर्य से कि मैं इस काम के वश में ना आऊं।
राइट। हम्म ना पढ़ूं। जी।
लेकिन बहुत कोशिश करने के बावजूद भी वो उस रूपवती वैश्या को अपने मन से नहीं निकाल सका और सारी रात वो उसका चिंतन करता रहा और वही सब बातें जो उसने देखी थी वो सभी बातें बार बार उसके मन में आने लगी।
हम्म जी। हम्म जी। हम्म जी।
तो जब अजामिल ने से जब नहीं आ, काम ने उसके चित्त को समझे पूरा अपने वश में कर लिया, तो अगले दिन ढूंढता हुआ उस वैश्या के पास चला गया और जाके वैश्या ने भी उसका स्वागत किया और उसको वो बहुत अच्छा लगा।
रुका गया। हम्म वैश्य के पास चले गए। जी। हम्म हम्म
कुछ ही दिनों में वो वहाँ रोज़ जाने लगा और बहुत सुंदर सुंदर वस्त्र, आभूषण, परफ्यूम, इत्र, जिससे भी वो प्रसन्न होती थी वो उसको ले जाके देने लगा।
जी।
और कुछ दिनों के बाद ऐसा हुआ कि अजामिल वास्तव में ही उस वैश्या के प्रेम में पड़ गया
हम्म
और अब उसको ऐसे लगा कि जैसे my whole life around revolves around her around her.
right, revolves around her. Ji. हम्म
वो यहाँ तक कि वो अपनी पत्नी को भूल गया और अपने माता पिता को भूल गया और उसने निश्चय किया कि जो मेरा जीवन है अब मैं इसी के साथ रहूँगा और उसी में मुझे सुख मिल रहा है।
हम्म जी। जी।
ऐसा सोच के वो उस वैश्या के घर पे जाके ही रहने लगा।
ओके।
कालांतर में उस वैश्या से उसको कुछ संतान भी उत्पन्न हुई।
हम्म।
एक दिन दैवयोग कहें या उसके पुराने संस्कार कहें, एक दिन अजामिल कहीं जा रहा था तो रास्ते में उसकी भेंट एक महात्मा से हुई।
जी। हम्म। जी।
तो पुराने संस्कारों वश उसने महात्मा को अपने घर पर निमंत्रण दिया कि आप मेरे घर पर आएं और भोजन करें।
हम्म। सो ये उन्होंने जो निमंत्रण दिया और वो महात्मा आते हैं, उसके बाद क्या वार्तालाप होती है और उससे क्या वो कुछ सीखते हैं या इसी काम की जो वृत्ति है उसमें ये ग्रस्त रहते हैं, इसके बारे में बात करते हैं इस छोटी सी ब्रेक के बाद।
जी।
ਸੋ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ। ਕਥਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਕਥਾ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅਜਾਮਲ ਜੋ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਸਦੇ ਸੰਸਕਾਰ ਤਾਂ ਚੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਘਰ-ਬਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਉਹ ਇੱਕ ਵੈਸ਼ਾ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇੱਕ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਨਿਮੰਤਰਣ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆਓ। ਕੀ ਕੁਝ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਆਓ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ Rajni Sharma ਜੀ ਤੋਂ। ਜੀ ਰਜਨੀ ਜੀ।
तो उन्होंने उस अजामिल ने उस महात्मा को घर पे बुलाया, भोजन के लिए निमंत्रण किया, निमंत्रण दिया और उनको भोजन परोसा।
ਹੂੰ ਹੂੰ ਜੀ।
साथ ही उसको बातों में उन्होंने ये कहा कि ये जो मेरी स्त्री है ये गर्भवती है।
ਹੂੰ ਹੂੰ ਜੀ।
तो महात्मा ने वो भोजन ग्रहण किया और उसके बाद सोचने लगे कि मैंने इस गृहस्थ के यहाँ भोजन ग्रहण किया है, इसका कुछ कल्याण मुझे करना चाहिए, ये उनके मन में ऐसी भावना आई।
ਹੂੰ ਹੂੰ करना चाहिए जी। हम्म
तो उन्होंने अजामिल से कहा, अजामिल आप ऐसा करना, इस बार आपके जो भी संतान होगी, पुत्र अगर उत्पन्न हुआ, आप उसका नाम नारायण रख देना।
हम्म ओके।
तो अजामिल ने उस बात को अग्री किया और कालांतर में जब उसके पुत्र हुआ तो उसका नाम उन्होंने नारायण रख दिया।
जी। हम्म हम्म
तो अब अजामिल का उस नारायण के प्रति विशेष प्रेम, वो छोटा सा बच्चा जब वो अपनी बाल सुलभ बातें करता था तो अजामिल का मन बहुत प्रसन्न होता था उसको देख देख के।
हम्म हम्म
तो वो हर वक्त कहते थे, नारायण चलो भोजन कर लो, नारायण खाना खा लो, नारायण आओ यहाँ चलें, नारायण वहाँ चलें।
हम्म राइट। जी।
तो हर वक्त उनके मुंह पे वो उस नारायण का नाम रहता था।
हम्म हम्म
अब नारायण जो है वो भगवान का नाम है और विष्णु भगवान के लिए ये नारायण शब्द का उनका उनके जी उनके नामों में एक नाम नारायण है।
जी। इस्तेमाल किया जाता है। जी।
तो अब काफ़ी अवस्था हो चुकी थी अजामिल की और एक दिन जैसा हम सभी संसारी लोगों के साथ होता है, मृत्यु का समय आ गया ना।
हम्म हम्म समय आ गया। हम्म
अभी नारायण तो अभी छोटा बालक ही था और उस वैश्या के साथ इतना समय व्यतीत करके भी जो है अजामिल को पता ही नहीं चला कि इतने वर्ष उस बड़े कुटुंब के पालन में, क्योंकि उसकी संतानें भी हुई, प्लस उस वैश्या की बहुत सारी मांगें होती थीं, और अजामिल तो किसी भी तरीके से, छल से, कपट से, जुए से, किसी भी तरह से धन लाके वो उसकी वो मांगे पूरी किया करते थे।
हम्म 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 वो पूरे करते थे। हम्म जी।
तो इसी में सब बहुत जीवन का बहुत समय निकल गया।
हम्म
तो अब ये आखिरी अवस्था में जो आके ये पुत्र उत्पन्न हुआ नारायण, उससे उनका विशेष प्रेम हो गया।
जी। हम्म हम्म
तो एक दिन अजामिल थोड़ा बीमार हुए और उनको ऐसा लगा बीमारी की अचेतन अवस्था में कि जैसे मृत्यु आ गई, और उन्होंने अपने सामने बहुत भयानक तीन यमदूत देखे जो उनके शरीर से प्राणों को खींच रहे हैं।
हम्म हम्म जी। हम्म
वो तो एकदम घबरा गए। उनका पुत्र वहीं वहाँ आंगन में खेल रहा था।
जी।
उन्होंने उसको जोर से प्राणों से अपने आवाज़ लगाई, नारायण।
हम्म
उनके मुंह से ये नारायण के शब्द निकलने थे। तो उन्होंने देखा कि तीन या चार बहुत देवता की तरह दिखने वाले सिद्ध पुरुष जो हैं वो भागते हुए आए और डरो मत, डरो मत ऐसा कहकर वो उन्होंने उन यमदूतों को वहाँ से भगाने का निश्चय किया।
हम्म जी। जी।
तो अब जब यमदूतों ने ये देखा तो उनसे पूछा उन्होंने कि आप लोग जो सिद्ध पुरुषों की तरह या देवता या आप कौन लोग हैं, क्योंकि उन्होंने भी पहले उन दूतों को नहीं देखा था।
हम्म जी।
तो हम अगर यहाँ अपनी कथा के लिए इजी उसमें कहें तो एक यमदूत जो शरीर से प्राण ले रहे हैं और एक विष्णु दूत या भगवान के दूत जो कि उसको बचाने के लिए आए।
हम्म प्राण दे रहे हैं। जी।
तो उन दूतों ने उनसे पूछा कि आप लोग कौन हैं और हम तो अपने धर्मराज की आज्ञा का पालन कर रहे हैं, हम अपना कार्य कर रहे हैं, आप हमें अपने कार्य से कैसे हटा सकते हैं, क्योंकि हमारा तो ये कर्तव्य है कि मरणासन जो भी मनुष्य होगा उसको हम लेके जाएं।
हम्म जी। जी। बिल्कुल। जी।
तो वहाँ पर फिर विष्णु दूतों ने उन यमदूतों से प्रश्न किया।
हम्म
उन्होंने कहा, अच्छा, अगर आप इस तरह से अपना कर्तव्य पालन कर रहे हैं और धर्म की बात कर रहे हैं तो आप हमें ज़रा अपने धर्म का तत्व तो बताएं
राइट।
कि आपके धर्म का क्या तत्व है।
हम्म
तब वहाँ पर उन यमदूतों ने कहा कि, और साथ में उन्होंने ये भी पूछा कि ये जो आप दंड देते हैं इसका कोई आपके पास कोड ऑफ कंडक्ट है कि आप किस तरीके से ये देते हैं दंड?
हम्म हम्म राइट।
क्या आप उन लोगों को पाप करते हुए देखते हैं? उनका लेखा जोखा कौन रखता है जो मनुष्य पाप कर रहा है?
हम्म राइट। हम्म
तो इस बात पर उन यमदूतों ने कहा, उन्होंने कहा कि ये जो सारी प्रकृति है ये त्रिगुणात्मक प्रकृति है।
जी। हम्म ठीक है।
सत्व, रज और तम से लोग इसमें जो हैं वो बंधे बंधे हुए हैं और उसी अपनी प्रकृति से और गुण से वो काम करते हैं और जिस वक्त वो कर्म करते हैं तो उनसे बहुत पाप भी होते हैं।
रहते हैं। ठीक। हम्म हम्म हम्म। जी।
उन पापों का साक्षी कौन है?
हम्म हम्म।
उन्होंने कहा कि ये पूरी प्रकृति, चंद्रमा, सूर्य, अग्नि, काल, धर्म, दिशाएं, समय, ये सब साक्षी रहते हैं और सबसे बढ़कर मनुष्य का मन और मन में बैठे अंतर्यामी रूप से परमात्मा।
हम्म हम्म। जी।
तो अगर कोई भी तुमको पाप करते नहीं देख रहा है और वो ये मन देख रहा है तो मन तो मृत्यु के बाद भी साथ जाता है, जिसके संस्कारवश हमें दूसरा शरीर प्राप्त होता है, ऊपर की गति या अधोगति या उच्च गति मिलती है या सदगति या दुर्गति कहना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म राइट। हम्म हम्म
तो उन यमदूतों ने कहा कि इस तरह से तुम्हें इस संसार में विचरते हुए लोग मिलेंगे, पापात्मा, पुण्यात्मा और पुण्य और पाप दोनों से मिश्रित।
हम्म। ठीक।
इसी के फलस्वरूप तुमको कुछ लोग बहुत सुखी और संपन्न दिखाई देंगे। अभी एक्चुअली यमदूतों ने उनको और भी ये भी बताया कि अज्ञानवश कैसे मनुष्य कर्मों के जाल में फंस जाता है।
हम्म हम्म। ओके।
काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, फिर अपनी प्रकृति उसकी, इन सभी में वो धन की लालसा में, आगे से आगे बढ़ने की लालसा में, और सबकी वजह ये है कि वो ये भूल ही जाता है कि वो एक आत्मा का रूप है, वो अपने को शरीर समझता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म।
ये सबसे बड़ी भूल।
राइट।
और फिर उससे जुड़े उसके संबंध, और फिर जैसे ये अब अजामिल उन संबंधों में इतना जकड़ गया, वो आसक्ति उसकी पुत्र के प्रति है, और उसके बाद जो है वो अपने कर्म फैलाता चला जाता है।
हम्म राइट। हम्म हम्म
और बड़ा सुंदर एग्जाम्पल दिया यहाँ पर शुकदेव मुनि ने। उन्होंने कहा कि जैसे एक रेशम का कीड़ा होता है, वो अपने ही उसके जाल के अंदर फंसता फंसता चला जाता है और बाद में मृत्यु को प्राप्त होता है, जो साधारण सभी मनुष्यों का कि यही जो है वो दशा है।
राइट। जाल में फंसता रहता है। राइट। ठीक। बिल्कुल जी, यही आज वही जब मैं कल परसों की बात है, मैं अपने एक मित्र के साथ बैठा था तो बातचीत चल रही थी, तो यही बातचीत हो रही थी, बड़ा परेशान था, थका हुआ था।
जी।
तो उसके साथ इस वार्तालाप में ये चीज़ बाहर आई कि हम कंपैरिजन किया बुज़ुर्गों के साथ। बुज़ुर्गों के पहले जो थे वो लोग भी रहते थे, सिंपल जीवन था, काम होता था, रोटी खाते थे, अपना जीवन में आनंद लेते थे।
जी। जी।
लेकिन जैसे जैसे ये टेक्नोलॉजी आती रहती है, बजाय कि ये हमें थोड़ी सी राहत देती, हाँ राहत हमें मिल गई और और हम उसमें उलझ गए बल्कि कि हम बाहर निकल सकते।
उलझ के। जी।
सो आज वो समय आ गया कि इंसान इतना उलझता रहता है कि अल्टीमेटली एक समय आता है फिर वो कहता है कि मैं तो यार अपने ही उस जाल में फंसता जा रहा हूँ, फंसता जा रहा हूँ।
जी, जी।
हम्म
और ये हम सभी की यही दशा है।
राइट।
हालांकि हर आविष्कार ये होता है कि मनुष्य को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा मिले, कंफर्ट मिले, ताकि वो परेशानियों से बच के अपने आराम से।
राइट। दूर हो। <laughs> लेकिन वो सुविधाएँ जो हैं जी अब बल्कि आप आपको और ज- जकड़ देती हैं ना कि कोई सुविधा देती है।
हाँ जी, स्वतंत्रता और ही नष्ट हो जाती है।
राइट।
जी, तो जब यमदूतों ने इस तरह से पूरा उनसे कहा तो विष्णु दूतों ने फिर उस बात को सुना और कहा कि ये आप कैसा विषमता का व्यवहार कर रहे हैं कि ठीक है, हर व्यक्ति को उसके अनुसार दंड देना चाहिए, लेकिन आपने ये नहीं देखा कि इस पूरे मनुष्य जीवन में हर शास्त्र, हर धर्म, हर महापुरुष, सत्पुरुष एक ही बात कहते हैं कि जो भगवान नाम का स्मरण है वो सबसे ऊपर है।
हम्म हम्म, जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म जी।
और इस अजामिल ने कितने प्रेम से, चाहे अनजाने में ही सही, कितने हृदय से नारायण का नाम पुकारा है।
हम्म। जी।
और उसका, उनका नाम तो उसी तरह से है कि एक अगर बड़े से बड़ा रुई का ढेर भी रखा हो, लेकिन अगर उसमें छोटी सी चिंगारी हो तो इतने बड़े ढेर को भस्म कर देती है।
हम्म राइट।
तो उन्होंने कहा, या जैसे ही सूर्य निकलता है तो पूरा कोहरा छट जाता है, ऐसे सुंदर उन्होंने एग्जाम्पल दिए और कहा कि जब इतनी बड़ी पाप राशि भगवान का नाम लेने से जल जाती है तो नारायण अनजाने में ही सही उसने अपने पुत्र का नाम बहुत बार लिया, वह उसके सारे पाप नष्ट हो गए, तो वो आपके दंड का अधिकारी नहीं है, ऐसा कहा।
हम्म हम्म राइट। हम्म राइट। हम्म सो सो ये आगे वार्तालाप क्या होती है इसको हम अगले हफ्ते तक लेके चलते हैं जी।
जी।
और वही बात आई कि जैसे आपने जो कहा कि अ, अनजाने में भी चाहे अ, लिया नाम लेकिन उसका भी इम्पोर्टेंस है।
जी।
और अ, भगवान का नाम जो है भगवान के बारे में जैसे हम बात कर रहे हैं कि हर एक शास्त्र में ये लिखा गया है कि जितनी भी स्मृति की जाए उतनी ही कम है और जितना भी उसको याद किया जाए उतना ही कम है।
जी।
पर इसके बारे में आगे क्या होता है अगले हफ्ते हम बात करेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
Thank you.
ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਫੀਡਬੈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣਾ 604 603 7555। ਇਹ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਤੁਸੀਂ youtube.com/harpreet Singh Show ਤੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਸੀਰੀਜ਼ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਈ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਜੇਕਰ ਇੱਕ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਸਮਾਪਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਲਈ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਜੇਕਰ ਪਿਛਲੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਐਪੀਸੋਡਸ ਦੇਖਣੇ ਹੋਏ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਧੰਨਵਾਦੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਪਾਂਸਰ ਤੇ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਰਸ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਪੀਲ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਚਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੀ ਸਖਤ ਲੋੜ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਸੰਸਥਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜੁੜੇ ਤੇ ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਥਰੂ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਅਤੇ ਸਪੋਰਟਰਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਨਾਲ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਹੋਰ ਕਰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਰਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿਆ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਰੱਖ ਸਕਣ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਲਿਆਂਦੇ ਰਹੀਏ। ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਕੋਈ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਹੋਏ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਲੈਣਾ harpreetsingh@gmail.com ਜਾਂ ਫਿਰ 604-202-3040 ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਸੰਬੰਧੀ ਕੋਈ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਹੋਏ ਤਾਂ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ, ਤਦ ਤੱਕ ਗੁੱਡ ਬਾਏ।